में स्वागत है। सायंकाल नौकरी समाचार। UPPSC mains result 2022 big update. Railway पचहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती, पचास हज़ार एलपी टेक्नीशियन, पाँच हज़ार एसएसई और दस हज़ार जेई, अड़तीस हज़ार शिक्षक भर्ती कब, RRC group D medical DB इस तारीख को और बीएस BSF ट्रेडमैन भर्ती आवेदन शुरू। इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग डिटेल से जानेंगे। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। सबसे पहली महत्वपूर्ण सूचना है UPPCS मेंस रिजल्ट को लेकर के बिग अपडेट है। UPPCS मेंस का रिजल्ट पहले तो लास्ट फरवरी तक ही आने वाला था, परंतु अभी जो सूचना मिल रही है आयोग की तरफ से कि आप लोगों का जो रिजल्ट है वो सेकेंड वीक में आ जाएगा। जो आप लोगों का जो रिजल्ट है UPPCS मेंस 2022 का, वो रिजल्ट इस फरवरी के सेकेंड वीक में निश्चित रूप से आ जाएगा। और अभी आयोग ने कई नोटिसें कल जारी की जिसमें कई छात्रों को बाहर किया गया कई कारणों से। तो आप लोग समझ लीजिए आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जल्दी ही बनकर एकदम आखिरी आखिरी मोड में है। आप लोगों का रिजल्ट सेकेंड वीक में आ जाएगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना हम लोग समझ लेते हैं रेलवे भर्ती पचहत्तर हज़ार पदों को भर्ती को लेकर के। रेलवे भर्ती में जो बजट में भी पचहत्तर हज़ार को लेकर पचहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती करेगा, क्योंकि 2014 जो भी लोकसभा का चुनाव है 2024 में, उसको लेकर के पचहत्तर हज़ार भर्तियां जो है वो रेलवे करेगा दिसंबर से पहले। उसमें जो पहली भर्ती होगी वो एएलपी टेक्नीशियन की होगी, असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन की पचास हज़ार भर्ती होगी, पचास पाँच हज़ार जो भर्ती होगी वो एसएससी की होगी और दस हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती जूनियर इंजीनियर यानी जे जेई की होगी। ये सभी भर्तियां जो हैं वो आप लोगों को दिसंबर से पहले देखने को मिलेंगी और सभी भर्तियों का विज्ञापन जल्दी ही आप समझ लीजिए तीन से चार महीने के बाद आप लोगों को ये सिलसिला शुरू होता मिल जाएगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षक भर्ती को लेकर के है। अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षक भर्ती भी है। ये कार्यक्रम अगस्त, जुलाई या अगस्त से ये कार्यक्रम भी शुरू हो जाएगा और इससे लगभग सात से चार से पाँच लाख छात्रों को, जो आदिवासी छात्र हैं, उनको इससे लाभ मिलेगा, उनकी शैक्षिक स्थिति सुधरेगी और रोजगार में भी इजाफा होगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है एसएससी GROUP D को लेकर के कि एसएससी GROUP D का जो मेडिकल है और डीबी वो कब होगी। लगभग अंतिम फेज़ में है एसएससी GROUP D का। ये एसएससी GROUP D का जो परिणाम है वो अंतिम फेज़ में है। अभी देख लेते हैं। ये बेटियों GROUP D की भर्ती में बाल की बोरी सिर पर कंधे पर लाद कर दौड़कर लगाती महिलाएं। बेटियों ने 20 किलोग्राम का बोझ उठाकर लगातार दौड़ी। GROUP D की शारीरिक परीक्षा का पूरा कार्यक्रम जो है पूरा हो चुका है, अंतिम चरण में है। और लीडर रोड स्थित रेलवे के डीएस मैदान पर चल रही रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ की नॉन टेक्निकल पॉपुलर यानी एनटीपीसी की जो है वो दूसरा चरण बुधवार को पूरा हो गया। दूसरे चरण के अंतिम दिन महिला अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। इस दौरान लेबर वन के पद पर भर्ती के लिए 813 बेटियों ने 20 किलोग्राम की बोरी लेकर चलने के बाद एक किलोमीटर की रेस लगाई। इस पूरी प्रक्रिया में 443 बेटियों को अपने अगले चरण के लिए क्वालिफाई हो सकी। डीएस ग्राउंड में अंतिम चरण में एक हज़ार एक हज़ार चौंतीस महिला अभ्यर्थियों को बुलाया गया था, जिसमें से 813 अभ्यर्थी उपस्थित थी और 100 मीटर की दूरी दो मिनट में 20 किलोग्राम वजन उठाकर पूरी करनी थी। उसके बाद एक किलोमीटर की दूरी पाँच पॉइंट चार जीरो मिनट में पूरी करनी थी। इन दोनों प्रक्रिया में 340 बेटियां बाहर हो गई और अब तक परीक्षाओं में इतनी बड़ी संख्या में पहले दिन अभ्यर्थी बाहर हुए। अब सभी सफल अभ्यर्थियों को 15 फरवरी से हो रहे शैक्षणिक अभिलेखों के सत्यापन की प्रक्रिया में शामिल होना है। डीवी आप लोगों का 15 फरवरी से स्टार्ट हो गया है प्रयागराज जोन में, तो इसके लिए आप लोग तैयार रहें। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है, अगली महत्वपूर्ण सूचना है यहाँ पे आप अड़तीस हज़ार शिक्षक भर्ती को भी देख सकते हैं। अड़तीस हज़ार शिक्षक भर्ती, अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षक भर्ती एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूलों में होगी और ये जो है शिक्षा के क्षेत्र में बजट में कई अहम घोषणाएं की गई। इनमें 740 एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती होनी है। बजट में एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूलों में सरकार ने आठ अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षकों और सहायक कर्मचारियों की भर्ती का ऐलान किया है। यह भर्ती तीन वर्षों के दौरान यह भर्ती अगले तीन वर्षों के दौरान की जाएगी। इससे बच्चों की शिक्षा व्यवस्था बेहतर होगी। परंतु ये जो पहला चरण है, पहला चरण वो आप लोगों को जुलाई से अगस्त के बीच में अड़तीस हज़ार आठ सौ का जो आठ सौ जो भर्ती है, इसका पहला चरण वो जुलाई से अगस्त में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। ये आवासीय विद्यालय होते हैं, इसमें शिक्षक के साथ अन्य भी वार्डन और कई प्रकार के कर्मचारियों की जरूरत होगी, उसकी भी भर्ती होगी। ये सिर्फ अड़तीस हज़ार आठ सौ ये शिक्षक के पद हैं। तो ये इसका जो पहला फेस होगा वो जुलाई अगस्त में शुरू हो जाएगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है BSF को लेकर के। BSF ट्रेडमैन की भर्ती का आवेदन शुरू हो गए हैं। BSF ट्रेडमैन की भर्ती के आवेदन शुरू हो गए हैं। ये इसकी जो वो आवेदन है, पहले तो आप ये देख लीजिए, ये विज्ञप्ति निकली है, ये 1400 ऑनलाइन एप्लीकेशन, ये BSF government of ministry advertisement है, ये tradesman in border security force in the year 2023 ये है। Online application are invited to eligible interested male and female Indian citizen and filling the 1410 vacancy है ये, और फॉर मेल कैंडिडेट और सड़सठ वैकेंसी है female candidate for the post of constable border security force in the matric level three pay scale इक्कीस हज़ार सात सौ उनहत्तर हज़ार सौ। Other allowance are administrable to central government employees are, ये इसके साथ साथ अदर अलायंस भी आपको दिए जाएंगे। तो इसकी जो डेट शुरू हो रही है एग्ज़ाम फॉर्म की वो फरवरी 2023 में शुरू हुई, एग्ज़ाम मार्च मार्च में होगा। और फ़ी पेमेंट भी आप लास्ट डेट एग्ज़ाम नहीं, ये लास्ट डेट इसकी जो फरवरी से मार्च तक एक महीने मिलेगी। फ़ी पेमेंट मार्च में भी कर सकते हैं आप, और O B C general E W S सौ रुपये कर सकते हैं, S C S T. Age limit इसकी अठारह से पच्चीस है और रिलैक्सेशन भी आपको दिया जाएगा पर एना पर नॉम जो रूल होगा इंडियन गवर्नमेंट का। चौदह सौ दस पदों पे ये भर्ती है, चौदह सौ दस पदों की ये भर्ती है। ये तो ये रही कुछ महत्वपूर्ण खबरें जो विभिन्न रोजगार समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण स्रोतों से प्राप्त हुई हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।